असलाम अलेकुम टीर स्टुएंट्स आज के इस लेशन में हम पर्चंटेज और गेट के पर मूली के उपर डिस्कस करेंगे इसके लिए में माइक्रोफ एक्सिल ऊपन करता हूँ प्रियूस लेसन में यहां तक काम किया थे अचिया लेसन में हम पर्सेंटिज दिवाइड़ ब्रेट के फर्मूली के पर डिसकस करेंगे इस पर्सेंटेज का जो फॉर्मूल है उसके लिए आप एक्वल टू अब पर्सेंटेज में विशा निकलती है आउट्पूट डिवाइड़ बर इन्पूट मुल्टिप्ला बर हंडड़ एक्वल टू अब यहां पर जो ओप्टेंट माक्स जो कि आपकास एल थ्री में इक्वल टू अब आपके पास अप्टेंट माक्स या फिर आउट्पूट जो होती है वह अपनी यहां पर एड़ करनी है जैसे कि में यहां पर नोट्पर उपन करके वह उता देता हूं परसंट इच का फर्मूले एक्वल टू अब आपके अप्टेंट माक्स डिवाइड़ वाइड़ टोटल माक्स मुल्टिप्लाइब आपके अप्टेंट माक्स है इन्पूट अपस टोटल माक्स है मल्टिप्लाइब आ हंडड़ फर इजमपल अपके पर जो फर्मूला बनेगा वह कुछ यह बनेगा आपके अपके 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 अपस कहां पर कुछ यह बनेगा तो ऑप्तेन मास कहां पे के त्री डिवाइड़ड़ वा एल्थी ग्मल्टिक्ने में अंड्री पे शरी एल्थी डिवाइड़ वे के ट्री ओपेंग माउस और के ट्री टोटल माउस है L3 divided by K3 multiplied by 100 और फिर आप इंटर करेंगे तो आपको यह फर्मूला अप्लाइब हो जाएगा फर्मूला अप्लाइब करके देखते हैं एक्वल टू अप्टेन मक्स नहां पें L3 में L3 सेलेक्ट हो गया डिवाइड़ वाइड़ टोटल मक्स कहां पें K3 में डिवाइड़ वाइड़ वाइड़ के त्री मल्टिप्लाइब हो एंडर्ड इंटर करें 68% इसके मार्क्स आगे इसी तर इसका जो दूसरा स्विका का रहा हो यह है एक्वल टू आप यहां से अप्टेन मार्क्स जोगे L3 सेलेक्ट करें डिवाइड़ वाइड़ वाइड़ के त्री को स्लेक्ट करें इसके 76% मार्क्स है इसी तर अगर ग्रेड का फर्मूला देखा दे तो ग्रेड का फर्मूला क्या होता है तो ग्रेड का फर्मूला भी अब देख लें ग्रेड का फर्मूला क्या होते हैं एक लटो इफ में अगर बैगर स्टार्ट हम ग्रेड अमेशे परसंटेंड से निकालते हैं परसंटेज अपस कहां पर M में है अब यहां से मैं निकालना है गेड़ हर एक अलग लग होता है, मेन उनिवस्ट्री में अलग होता है, 50 % वाल पांस होता है इसी तरह, अगर ज्ञ तो college, mathematics… इसके हर एक का अलग लग लग होता है और गेड की जो % लेट लिग ते है जो आपके गजिट होता है उसकी बैक से तो इस तरह जो 60 मतलब 68 से रेका है जिसके मार्क से 80 तक आई थी उसका A grade आ जाते है और इसे 80 से बाव है उसका A plus grade आ जाते है यह 68 से जिसके कम है बाद में 60 से कम होते है उसका second V and B grade आ जाते है तो सबसे पहले equal to F bracket start M3 जो है यह percentage है M3 is greater than अगर M3 ज्यादा है यह percentage ज्यादा है 80 अगर 80 से percentage है ज्यादा है अगर 80 जो है 80 परसंट से अपके मार्क स्यादा है 80 परसंट से तो उसका A plus grade बन जाएगा इसी तरह मैं यहाँ पर जो formula apply करता हूँ आपने पूर formula apply करना है अगर आप सही तरह से अपने काम करना है प्रेक्टिस के लिए बेशक कोई भी गए लेकिन जब आपने सही तरह से अपने ग्रेड निकालने उसके लिए आपने पहले देखना है कि कितने नम्मर वाला कौन से ग्रेड में आते है कित्ती परसंटेज वाला कौन से ग्रेड में आते है फिर आपने उस रख करने है तो मैं यहाँ पर if m3 is greater than 80 comma a plus आ जाएगा उसका फिर उसके पाद if bracket start m3 is greater than 70 में 1010 कम करको जाएगा 70 comma double quotes इसका a आ जाएगा double quote comma इसी तरह गर if bracket start m3 is greater than 60 comma double quotes इसका b a जाएगा for example comma if bracket start m3 is greater than 50 comma double quote c double quote comma if bracket start m3 is greater than 40 comma double quote c double quote comma if bracket start m3 is greater than 33 comma double quotes pass double quote comma grade इतना खास को ही इसका पिर इसी तरह if bracket start if bracket start m3 is less than less than 33 33 से जिसके नमबर कम है अब less than डाल दो या फिर greater than 0 कर दो 0 से जिसके ज्यादा नमबर है 0 से 33 तक जिसके नमबर है या फिर 36 से लेस दिन कर दो less than 33 comma double quote fail double quote comma उसके बाद क्या करने है आपने कि जितनी बार अपने bracket को start के तो आपने close करने है one two three four five six seven times हमने bracket start किये कब seven times क्या करतो close अब इस फर्मूलिय को समिदे की कोशिश करें अब यहाँ पर कह रहे है इस अगर m3 mean percentage है percentage percentage 80% से ज्यादा है total 100% होती है अगर वो 80 और 100 के बीच में उसका a plus grade बनेगा और अगर जिसकी percentage जो 70 और 80 के बीच में 70 and 80 के बीच में उसका a grade बनेगा जिसकी percentage 70 और 60 के बीच में उसका b grade बनेगा जिसकी percentage 50 और 60 के बीच में उसका c grade बनेगा जिसकी percentage 40 और 50 के बीच में उसका d grade बनेगा और जिसकी percentage 33 और 40 के बीच में वो pass है और जिसकी 33 से कम है वो field है तो यह इसका formula है total अब हम इसे practically apply करते है grade is equal to if bracket start m3 percentage select होगे m3 is greater than 80 comma double quote a plus double quote comma if bracket start मैं यहां से इसको थोड़ा सा जूम कर रहे हूं ताकि आपको सही नजर आए grade equal to if bracket start m3 is greater than 80 comma double quote a plus double quote comma यहां पर देखें इसे तरह if bracket start m3 is greater than 70 comma double quote 8 double quote comma if bracket start m3 is greater than 60 comma double quote b double quote comma if bracket start m3 is greater than 50 comma double quote c double quote comma if bracket start m3 is greater than 40 comma double quote d double quote comma d double quote comma if bracket start m3 is greater than 33 comma double quote pass double quote comma if bracket start m3 is greater than less than less than 33 comma double quote fail double quote comma अब bracket आपने close करनी है कितनी बार आपने bracket add कि है 7 times इसके लाब आप bracket को close करते जाए जब लास्ट प्रेकट ब्लैक आई की आप इंटर कर दें देखें ब्लैक आगी है अब आपने क्या करना है इंटर कर दें इसका क्या ग्रेड बने के जिए बीड तो यह था जी फर्मूला तो उमीद है कि आपको यहां तक समझ आया होगा तो इस फर्मूले को अपने याद नहीं करना आपने सिर्फ यहां तक याद करने यहां तक उसके आपने क्या करना है कि आपने बस परसंटेज डालनी है और ग्रेड डालना है बस परसंटेज डालनी है ग्रेड डालना है तो यहां तक आपने सिर्फ परमूले को उस्जाय में रखने तो यहां गए इसका क्या गए जिबीग अब यहां पर एक और अपने आपको टिप्स देता हूं फर एजबल में यहां प अगया बेदाल नमब कर तो यहां देकि मैं नहीं लिख ली है अब देखें यहां पर आपने क्या करना है कि अब देखें यहां पर अपने एक बार फर्मूला apply कर लिया और formula apply करने के बाद आपने just देखें यहां पर मैंने fields आ लिए यहां पर लिख ली और just आपने यहां तक इसको range को select करने है सब का जो है तो यहां पर इसको select करें और यहां तक तो देखें सब के update हो गए नमबर अब इसी दर अगर यहां पर जाएं और जाके ज़रा देखें इनको percentage तो सब की percentage भी आगी है अब इसके 95% ने क्योंकि इसके 768 marks ने 800 में से अब इसी तरह grade को यहां से यहां तक ड्रैकर के ने चले हैं तो देखें तो यह सारे pass है फेल हो गया क्योंकि इसके mark देखें 17% ने 17% यह पास है और यह देखें A plus grade में बाकी A में B में देखें सारे यहां पर इसके बाद जब आप एक बार range बनाने के बाद उसको select करते हैं select करने के बाद जब आप number add करेंगे इसके मैं यहां पर add करता हूँ अब जो ही देखेंगा मैं total marks में जाता हूँ तो सारे के सारे आप्टमेटिकली देखें आगे देखें total marks पर जो ही मैं निक्लिक किया तो देखें obtain marks पर आगया है percentage भी आगया और grade भी आगया एक बड़ पर मैं यहां पर करता हूँ जो ही देखें मैं अब tab press करके मैं total marks में जाओंगा तो देखें यहां पर 8 पर सारी फील्ड इंजट हूँ जाए तो यह था जयाद का लेसन अब देखें एक बार हमने काम कर लिया अब हमें बार बार फर्मूले प्राइब करने जूरू होती है एक बार ही काम किया इसको ड् जैसे कि 56.375 ज्यादा होने इनको यहां से आप क्या करेंगे नंबर में जाए और यहां पर देखें तो डिकीज डेसिमाल है और फिर इंक्रीज डेसिमाल करें तो आप देखें अब सही हो गया जी अब 68.9 आगे 76.6 आगे 4 आगे तो यह तो इसने क्या कर देखें डिकीज समझ आया होगा इंशाले नेक्स लेसन भी मिलते हैं तब तक अपने ख्याल लिखेंगा तुदा हाफिस